हां जी कैसे हैं आप सभी उमीद करता हूं अच्छे ही होंगे और अगर अच्छे हैं तो चलिए आप से एक लेगे इस चैनल पर मैं थोड़ा सा ना अनफॉर्मली पढ़ाता हूं मज़ा आता है मुझे भी इसलिए इसलिए तो इतने सारे वीडियो आ जाते हैं इस वीडियो क जो लोग already react सीख के आ रहे हैं उनको पता है यह topic कितना difficult होता है और कुछ किससे भी बताता हूं इसके यह topic हम यहां पे लेंगे वो लेंगे context का अब देगे अकसर लोग context को directly context API को या react के documentation से वहां से पढ़ने लग जाते हैं जबकि वो starting point होता ही नहीं है इस topic है इस topic का starting point आ यहां से आता है तो interesting बात क्या है नाम तो मैं नहीं लोगा किसी का देखे professional cutsy होती है नाम तो नहीं लेना चाहिए किसी का भी पर क्या है कि यह topic मैंने सिर्फ YouTube बगरा पर या अपने courses में अपनी company के लिए नहीं कई औरों के लिए भी पढ़ा है हाँ जब मैं किसी company से associated नहीं हाँ जी पढ़ा देंगे कोई दिकत नहीं तो student काफी surprise हो गए ते किते सर आप यहां पे कैसे मैंने काम जैसे भी है यहां पढ़ाने तो आए है तो पढ़ लीजे और एक बार तो एक institute ऐसा जो की लाखों में चार्ज करता है वहां से request गही एक international company को कि हमें यह topic अपने internal company के लिए करवाना है as a corporate training तो मैं वहां पे गया था वहां पे teachers देख के हरान परेशन किते आप यहां पे कैसे उनके साथ भी मैं हूँ जहां भी जाओगे मुझे ही पाओगे तो मैंने उनके teachers को यह समझाया फिर उनके teachers ने जाके student को समझाया तो जहां भी जाओगे पाओगे त बढ़ा interesting topic है, interesting subject है और मुझे अच्छा भी लगता है help करना कि ताकि और teachers भी सीख पाएं, student भी सीख पाएं और सिखा पाएं तो context API के अंदर बहुत मजा आता है तो इस video के अंदर हम ना दो projects बनाएंगे क्योंकि एक project से context API को समझना बहुत ही difficult है दो projects इसलिए क्योंकि आप मैं पहले से कोई videos वगरा देख रखे हैं, थोड़ा बहुत कुछीख रखा है, हटा दो सब दिमाग से, एकदम empty canvas चाहिए, तब जाके हम हमारा काम कर पाएंगे, थोड़ा से हमारे specs लगा लें वरना आखे वापिस से हमारी एकदम लाल हो जाएगी, ठेक है जी, हाँ आपके साथ, तो यह आगे हम basic, बनाने क्या जा रहे हैं, यह बनाने जा रहे हैं, बड़ा ही basics है, theme toggler है, आपको लगेगा, अरे सरी तो बहुत ही basic था, लेकिन बड़ा interesting project है यह, यह कुछ नहीं light mode, dark mode है, अब आप कहेंगे सार, यह तो 5 minute में बन जाएगा, लेकिन, लेकिन context API जैसे आप introduce करते हो ना, कुछ भी 5 minute में नहीं होता, और यह project ले रहा हूँ, इसलिए मैं इसको समझा पाऊंगा, अगर मैं यहाँ पर कोई e-commerce या कोई भी complex project ले लेता ना, आप 5 दिन इस channel पर बैठे रहे हैं, लेकिन आपको एक बिदिन context API नहीं समझ में आएगा, हाँ इस बात की guarantee है, यह अपने आप में एक बड़ा interesting और challenging option है, तो चलिए, सबसे पहले start करते हैं, कि suppose करिए, मैंने बनाया है यहाँ पे एक card, ठीक है, अब मैंने, यह मेरी app है, अब इस app के through मेरे को इस card के अंदर कोई data pass करना है, ठीक है, तो इसको हम बनाते भी जाते हैं साथ की साथ में, तो यह तो हो गया हमारा, यह लिजे, app, self closing, ठीक है, तोड़ा सा दिखने में, हाँ आप देख रहा है, यह हो गया हमारा app, ठीक है, तो यह तो आगया हमारे पास app का, ओके कोई problem नहीं है, यह आया हमारे पास में card, ठीक है, आपने card component बनाया, तो यह लिजे हमने card component बना दिया, capital C से बनाएंगे, वरना error आजाएगी, ठीक है, अब इसके अंदर आपको data पास करना था, तो बहुत ही आसान था, ऐस सच कोई complicated नहीं था, जैसे मैं यहाँ पर एक data पास कर देता हूँ, तो मैंने बोला title जो है, या फिर username पास कर देता है, थोड़ा अच्छा यहाँ पर print कर दिया है, तेश, ठीक है, तो अभी तक तो इतना काम हो रहा था, अभी card actually में जो है, यह पूरा का पूरा material जा रहा था हमारे इस app के अंदर, ठीक है, यहाँ तक कोई problem नहीं थी, अब क्या है, आपके पास एक और नया scenario आया, कि ठीक है, इतना तो काम हमारे प पास dashboard, तो अब विसी बात है, dashboard लिखेंगे, यह लीजे, dashboard, अब dashboard कैसा दिखता है, dashboard कैसा दिखता है, dashboard कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है, इस dashboard के अंदर दो parts है, एक part है हमारा left side navigation bar, और एक side है top, यह right side bar, left side bar और right side bar, इस right side bar के अंदर भी दो portion हो रखें, एक portion यह हो रखा है, और एक portion यह हो रखा, यह सब component है अपने आप में, ठीक है, और अब क्या है, यहाँ पे आपके पास एक card है, हाँ जी, वो यह same card use कर रहे हम, तो यह आपके पास card है, जहाँ पे आपको username display करना है, अब कैसे display करोगे, और जो username है वो आपके पास chai के अंदर रखा हुआ है, ठ सबसे पहले तो dashboard के पास जाओगे, उस dashboard को बोलोगे के काम करो, यह लो title, और यह लो हमारा title जो है, ठीक है, अब dashboard के अंदर हमने एक left side भी बना रखी ए component, एक right side भी बना रखी है, चलिए इसको भी बनाते हैं, तो यह हो गया हमारा left side, ओके और इसी तरह से हो गया हमारे पा top और bottom तो ठीक है, इसको top ले लेता है, bottom लेने के अभी ज़रूत नहीं क्योंकि आप समझी गए अब, तो यह हमने ले लिया top comp for top component, और उसके अंदर फिर हमारा card है, तो यह लीजे, वही same card ही मान लीजे, बट वही exact same card हम यूज़ कर रहे हैं, पर इस card के अंदर तो data आया है पास करोगे इस right side वाले में, right side वाले से पास करोगे top में, और top से पास करोगे finally card में, तब आपके पास card में data आएगा, पर हमने यह देखा कि इस right वाले को जरूत तो थी नहीं उस title की, और इस top component को उसको भी जरूत नहीं थी, बट उसको लेना पड़ा, क्योंकि आगे पास करना पड़ा, अगर individual अलग से भी कहीं होता, तो data कोई pass करने का तरीका ही नहीं है हमारे पास, react का design ही यह है, तो props के अंदर props, props के अंदर props ही pass करने पड़ेंगे, कोई और option है ही नहीं, और इसी तरह से हम काम कर रहे थे, जब react starting initial days में है, in fact कई ऐसे project है, but obviously बात है, यह क्योंकि यह data आगे pass करना है, ठीक है, लेकिन एक better approach हो सकती है, जी बिलकुल हो सकती है, कैसे हो सकती है, कि मैं अगर यहाँ पे एक title बना देता हूँ, इस तरह से, यह suppose करिये हमारा एक global object है, ठीक है, इस global object के अंदर क्या आ गया, suppose करिये एक title होता है यहाँ पे, जिसकी value होत तो क्या ऐसा कुछ mechanism हो सकता था, कि यह जो मिर पास चाय है, यह directly यहाँ पे आके और इस से पूछ लेता अगर यह सारी values, तो मुझे pass करने के जरूत नहीं पड़ती, हाँ जी, तो इसको हम associate कर देते हैं इसके साथ में, तो यह लीजे, तो अब क्या है कि हमार पास यह card जो ह तो यहाँ से भी हट जाती, यहाँ भी pass करने की जरूत नहीं थी, यहाँ से भी हट जाती यह सारी चीजें, और dashboard में में क्यों ही pass करना है, फिर अगर directly call हो सकता है, तो यहाँ से हो सकती है, in fact आपको जरूत तो यहाँ भी नहीं पास करने थी, बट assume करता हूँ मैं चलिये कि app ने कोई database से request मारी और वहाँ से username लिया, तो ठीक है app ने बोला, लेकिन app actually मैं अच्छा होता ना, कि app भी कुछ ऐसा ही काम करती, कि यहाँ से directly इसके अंदर pass कर देती data, है कि नहीं, अगर app भी इसी तरह से directly pass कर देती, तो मुझे कोई tension वाली बात ही थी, कि आपके पास data आया, आप prop में pass ही मत करो, तो आप इसको क्या करो, सीधा इसको जाओ और बोलो कि आप भी यहाँ से यह data हटाओ हाँ, data pass करोगे, लेकिन prop में नहीं, आप directly component level से यहाँ data pass कर दो तो सिर्फ ए global file बना के हमार पास कितना advantage है कि हमें data इधर से फालतु फैलाना नहीं है और यह जो पूरा रायता हमारा फैला है यह problem में नहीं आता तो जो concept है इसको बोला जाता है prop drilling बट क्या है कि prop drilling से actually मैं समझ में कुछ नहीं आता कि हो क्या रहा है तो यह जब कभी interviewer को इस तरह से आप explain करोगे तो obviously बात है interview क्या हर चीज़ अराम से crack करोगे बड़ी post भी crack करोगे SD23 साब ठीक है अब इतना तो समझ में आ गया कि ठीक है तो इसके लिए क्या क्या available है अब इसके लिए अक्सर लोग कहते हैं तो context API अकेला नहीं है actually में और भी libraries है जो यह काम कर रहे है क्योंकि यह कोई proprietary problem react की problem थोड़ी नहीं है view में भी थी और यह सब react वगरा popular है उससे पहले एक backbone js भी चलता था उसके अंदर भी यही same problem थी तो context API तो क्या है देखिए context API associated है pure और pure react से यह react के बाहर exist नहीं करता है लेकिन क्योंकि problem सिर्फ react की नहीं है तो और भी चीज़े exist करती होगी जो exact same problem को solve करती है और उसी का नाम हमार पास redux है हाँ जी redux भी हम देखेंगे इसके अंदर तो redux का काम यह है कि यह जो state management है इसको काम में करना यानि कि जो data इधर से उधर पास हो रहा उसको एक organized way में पास करना अब redux की क्या है कई versions आपको दिखेंगे जैसे redux तो अकेला एक standalone library है लेकिन react redux के लिए क्या होता है कि react के अंदर काम कराना है तो हमारे पास है react redux तो इसको भी हम use कर लेते हैं in fact इस redux का ही एक और easier version आजकल market में है जिसको बोला जाता है redux toolkit और इसी को short form में आप सुनोगे कई जगे से RTK हाँ जी redux toolkit तो कई लोग fancy होने के लिए redux toolkit बोल देते हैं अच्छा react redux की तो ये कहानी है ठीक है अच्छा और भी है के इस तरह के हाँ जी और भी state management इस तरह के काम है जैसे मैंने काफी पहले एक वीडियो बनाया था English channel पर है the stand तो the stand भी एक easy library है state management के लिए और भी है और भी बहुत libraries है हम सारा दिन बैठके उनको count कर सकते हैं बढ़ कोई फाइदा नहीं है जाद तर आप रीडक्स पर काम करोगे या कोई अगर नया startup है या जो नया code base वगरा लिखा जा रहा है उसमें हो सकता है आप the stand यूज कर लो लेकिन एक बार आपको context API समझ में आ गया तो almost easily आपको Redux और Redux toolkit पर समझ में आ जाएगा और यह समझ में आ गया तो the stand भी समझ में आ जाएगा इनके लिए हर बार tutorial देखने की जरूत नहीं पड़ेगी ठीक है अब वैसे तो मैं सोच रहा था इसका एक अलग से वीडियो कर लें कि इतना कि what is state management वगरा तो हम सोच रहे हैं कि यहाई पर करी लें इस वीडियो को separate part में या फिर चलने दें अभी चल यह चल नहीं देते हैं वीडियो को थोड़ा long कर लेंगे ठीक है कोशिश करेंगे कि हम इस वीडियो को chop कर लें एडिटर से कटवा लें यहाँ और एक separate वीडियो अलग से custom launch करते हैं अब आते हैं हम यहाँ पर इसको तो हम करते हैं clean और यहाँ से इसको हटाते हैं वापिस से लाते हैं अब सबसे पहले एक नया project बनाएंगे हम उस नया project के अंदर यह सारा का सारा काम करेंगे एक basic approach से अच्छा इससे पहले मैंने आपको एक चीज तो बताई नहीं नहीं वो तो बतानी ज़रूरी है context API तो google पर जाएए और लिखिए context API और यह आपको react नहीं legacy पर नहीं देखेंगे react.dev पर नहीं है क्या बताईए search list में ही नहीं आ रहे deeply with context react.dev पर देखना है react.dev official documentation ही चाहिए मेरे को तो ठीक है यह है आपका context या use context यही पूरा हम समझेंगे इसी एक line को समझने के लिए इतना time लगता है इसलिए तो problem है कि इसका documentation इतना best नहीं है इसलिए लोगों को time लगता है इस होग को समझने के लिए बस एक use context यह दे दिया है और यह सारी बस हाँ आप देखेंगे तो बस इतना सही है usage यह रहा पता लगा लो अगर आपको लग पा है तो किस तरह से theme हाँ यह भी example theme का ही देते हैं बट यह वला example इनका समझ में नहीं आता है थोड़ा update किया जा सकता था यहां पे तो चलिए अब हम बनाते अपना एक project तो npm create wheat अब तक तो आपको याद हो गया होगा at the rate latest ओके project का नाम क्या दे इस project का नाम देंगे है mini context mini context in fact numbers के साथ देंगे बिना numbers के तो कैसे 8th project है तो 08 वैसे तो 7.5 भी बोलूँगा इसको मैं mini context okay package name भी यह है हम जाएंगे अपने react के अंदर और javascript के अंदर और बस इसमें तो हम tailwind वगरा कुछ भी install नहीं करने वाले इसके अंदर चलते है 08 npm install चलिए होई है install होई है फटा फट उसके बाद हम आचा additional कुछ भी आपको install करने के जरूत नहीं है जो context है यह context API वो react के साथ में आता है यह state management ना इतना common problem था कि react ने eventually सोचा devon पे नहीं था eventually सोचा कि ऐसा कुछ हमारे अंदर भी होना चीए directly state management library को और sustainable बनाने के लिए तो इसलिए उन्होंने directly वहाँ पे इसको add कर दिया है npn run dev और कर लेते हैं dev को run और देख लेते हैं यह रहा हमारा project ठीक है कोई देकत नहीं है अच्छा आप इसको देखते कैसे हैं सोचते कैसे हैं वो सबसे important है देखें context का क्या है आप कभी भी किसी भी project में बाद में भी inject कर सकते हैं और पहले भी कर सकते हैं अगर आपको पता है आपका project थोड़ा सा complex होने वाला है या good practices वगरा follow करने है तो almost सभी react के project में state management लगता है almost सभी में ज़रूरी नहीं है कि सब में हो बट almost सभी में लगता है especially अगर आप कोई server से deal कर रहे हो API इस से deal कर रहे हो थोड़ा complex project है resume में add like है उसमें कोई ना कोई state management होता ही है ओके तो अभी चलते हम याँ पे अच्छा अब इसको deal कैसे करना है देखिए source के अंदर हमार पास जो है वो है ठीक है कोई दिकत नहीं है अब हम सबसे पहले क्या करेंगे इस project को पहले bare minimum बनाते हैं तो app.jsx के अंदर जाएंगे ये सब हमें state वगरा की ज़रूत नहीं है और इसको हम minimize करके remove करेंगे यहां से और सबसे जरूरी statement लिखेंगे हमें यहाँ पे h1 के अंदर react with chai and share is important क्योंकि आप लोग share कम कर रहे हैं इसलिए लिखना जरूरी है ठीक है तो ठीक है message आ गया है बड़ा बड़ा इसी message का चाहिए तो screenshot ले लो पर share करना जरूरी है ठीक है इतना काम तो हो गया अब देखें कैसे किस तरह से handle करते हैं हमें handle करना है context API को context API मतलब एक global variable बना रहा हूं उस variable के अंदर सारा data जाएगा बट क्योंकि react है state हमने देखा इतनी असानी से update नहीं हो जाता है अगर होता तो मैं directly global.variable नाम से file बना लेता है .gs वहाँ से values ले ले global file बना लो global.js और उसी के अंदर सारे variable रख लो रख सकते हो लेकिन आपका project हर जगे से problem में आ जाएगा क्योंकि कोई भी variable उसको update कर देगा और जहां आप नहीं चाहते वहाँ भी update हो जाएगा ये एक problem आता है तो सबसे पहले source में new folder एक बनाईए और इस folder का नाम हम रखें जिस file का नाम होगा हमारे पास में user context.js, jsx नहीं है यहाँ पर, सिर्फ js है क्योंकि इसमें pure and pure JavaScript ही होती है अकसर, अब यह जो context है अभी हम दो files के अंदर बनाएंगे break करके, user context है उसी तरह से देखिए login का भी context हो सकता है, products का भी context हो सकता है, cart का भी context हो सकता है, multiple context आप बना स तो सबसे पहले क्या करना है, हम क्या करते है, react को import कर लेते हैं, यह लिजे react from और react यह लिजे, अब क्या करना है, अब बनाना है आपको एक context, context कहां से मिलेगा, इसी react के अंदर ही आपको context मिल जाता है, तो आप जैसे ही देखेंगे dot context, यहाँ पर आपको मिल जाएगा, create context, अब यह क्या है, एक method है, जिस तरह से user state वगरा method होते थे, वो ही method है, इसको store कर लो एक variable के अंदर, यह लिजे, इसको बोल देते है, user context, store कर लिए एक variable में, इस variable को आप output में throw कर दो, ठीक है, export, default और user context, तो एक बात बताओ, अभी तक जो हमने काम किया, इसमें कोई दिक्कत है क्या, comments में बताओ मुझे फटा-फट, होनी तो नहीं चाहिए, क्योंकि as such कुछ rocket science रहने किया ही नहीं है, एक variable बनाया और उसको throw कर दिया output, और हमारा context मिल गया है मैं, ठीक है, यह तो हो गया हमारा part 1, अगर आप notes भी लिख रहे हो, तो step में इसके notes लिख लेना, ठीक है end of the day, इसको एक wrapper लगाएंगे, जैसे आपने देखा होगा कई जगे हम div को भी as a wrapper use करते हैं, कि यह हमारा div हो गया है, इस तरह से लिखते हैं हम कई जगे, या फिर कई बार fragments को भी use करते हैं इस तरह से, और इसके अंदर जो भी लिखते हैं, तो हम क्या करेंगे eventually जाके, जि हो सकता है dashboard आपके पास आजाया है, या data नाम से कुछ आजाया है, जो भी आपको रखना है, हम इन सभी को wrap करा देंगे हमारे इस user context से, कुछ इस तरह से, तो जैसे ही मैंने इसको wrap करा दिया इस तरह से, तो क्या होगा, यह बन जाएगा एक provider, provider से मेरा मतलब है, अब कोई भ इसक सा है, context का एक बार आपका बन गया, तो इस context के साथ एक provider भी बनाना पड़ता है, provider क्यों, जो की data provide करेगा, उसको use कैसे करेंगे, इस तरह से, top level पे हम इसको लगा देंगे, ताकि इसके अंदर जितने भी हैं, और इसके अंदर further और जितने आप components बनाना चाओ, बना सकत इसको बनाने के दो तरीके होते हैं, अभी हम first तरीका ही देख रहे हैं, फिर मैं आपको एक short way भी बताऊंगा इसका, ठीक है, यह हो गया हमारा user context provider, और यहाँ पर आएगा .jsx, अभी तक जो था .js था, क्योंकि वहाँ पर कोई jsx return नहीं कर रहे थे, लेकिन जैसे ही आपने context provider बनाया, अब हमें jsx बनाना पड़ेगा, क्यों, अभी तो जस बताया था, कि जो हम fragments ले रहे थे, top level पर उसको रखना पड़ेगा, तभी तो आपके सारे variables में access हो पाएगा, jsx लिखते थे जैसे हम, इसलिए हमने इसको jsx बनाया, तो सबसे पहला क्या काम है, react ले आओ, एक user context provider, यह हमने बनाया user context provider, यह क्या है, कुछ नहीं है जी, एक method है, और कुछ भी नहीं है, इतना ही बेसिक हमरे एक method आ गया है, अब इस method को export भी कर लो, ठीक है जी, export भी कर देंगे, इतना कौँ सा rocket science का काम है, export default user context provider, ठीक है, अभी तक कोई दिक्कत, नहीं जी, कोई दि outlet वगरा सीखे थे, कि जो भी values, header as it is रखो, footer as it is रखो, outlet जो भी है, उस display करा दो, उसी तरह का एक और concept होता है, कि आपके पास जो भी प्रॉप आ रहे है, children, उसको as it is, आप यहाँ पे use कर लो, कैसे use करते हैं, वो भी बताता हूँ, अच्छा है, चिल्रन जो है, यह कुछ magical नहीं होता है, जैसे आप अपना div वगरा देते हो, बस वो ही children है, एक तरह से कुछ children एक generic नाम है, कि जो भी आपके पास आ रहा है, उसको as it is आगे पास कर दो, हाँ बस, इसलिए एक generic नाम हम use करते हैं, as such कोई जरूरी नहीं है, इसको नाम हम children ही दें, बट क्योंकि states वग आया था, exactly वो का काम करेंगे, मैंने आपको बताया था, कि हम wrap करेंगे इस तरह से, और उसके अंदर क्या देंगे, उसके अंदर जो भी मेर पास आ रहा है, वो children हम as it is render करवा देंगे, अब इसके अंदर हो सकता है, card component है, हो सकता है, card के अंदर dashboard है, dashboard है, children लिखने का मतलब यह था, कि जो भी आ रहा है, वो as it is लिखतो, ठीक है, पर हमने देखा था, कि उसको wrap करना पड़ेगा, wrapping ही तो providing है, तो यह जो user context है ना, यह सिर्फ अकेला यहां पर लिखने से actually में काम नहीं होता है, क्योंकि इसकी एक आपको value access करनी पड़ती है, एक property, तो वो property क्या है, context dot, हाँ, literally provider ही बोलते हैं उसको, यह provider हमने यहां पर pass कर दी, लेकिन क्या है, सिर्फ यहां पर आप इस तरह से context provider pass करोगे, तो actually में काम नहीं हो पाएगा, क्योंकि ठीक है, provide तो कर दिया, लेकिन क्या चीज access करेगा यह, कोई data भी तो देना पड़ेगा ना साथ में, हाँ जी तो data कैसे देंगे, हम क्या करते हैं data के लिए, simply, return यहां पर आ गया है, ठीक है, तो हम यहां पर जाते हैं, और एक हम यहां पर state बना लेते हैं, अब मैंने एक नाम दे दिया user, और इसके अंदर एक method दे दिया, set user, और इसको हम ले लेते हैं, use state से, यह react.use state ले देते हैं, क् आप ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई problem नहीं है महाँ पर, और by default मैं उसके अंदर value क्या नल दे देता हूं, आप चाहें तो square bracket वगरा या जो भी कुछ आपको देना है, वो आप दे सकते हैं, इस तरह से काम हो जाएगा, अब क्या देखें, error को देखते हैं, यह क्या कह रहा है, jsx element user context.provider has no corresponding closing tag, ठीक है जी, आपके पास closing tag नहीं है, तो हम यहाँ पर पहले closing tag देते हैं, ठीक है जी, अब यह तो अभी तक satisfied है, लेकिन problem तो वही है ना, कि आपने provider से wrap तो कर दिया, but actually मैं कौन सी value का access दे रहे हो, वो भी तो आपको बताना ही पड़ेगा, तो उसके लिए हमें provider के अंदर एक property मिलती है, prop, हाँ जी, हाँ पे भी आप prop ही pass कर रहे हैं एक तरह से, वो है value, तो जो भी आपको data pass करना हो, आप इसको pass कर सकते हैं, अब मैं क्या है, सिर्फ value इस तरह से pass नहीं करूँगा, एक object पास कर दूँगा, जिसके अंदर मेरा जो मंचा है, मैं data यूजर का access भी घांएं तो पांचो छीजो का access देदो, ओ है, यह हो गया हमारा almost आदा काम कि जिस तरह से हमारा यह काम होता है, यही है आपका setup, जादा कुछ थानी समझने लाइक चीजे थी, बट यह तो bड़ा basic था, create context बसने नेसा speed में बनाएंग अउर provider भी अब नेक्स calls करने हैं, जो करने हैं, यहाँ पर ही कर लो, और यहाँ के बाद जो access मिल गया है, वो सीधा access यहाँ पर throw in कर दो, ठेक है, variable बना देंगे state में store कर लेंगे, use effect और जो लगाना है लगाए, यह कोई दिक्कत नहीं है, और सीधा यहाँ पर store करके यह लिजे value, अच्छा यह तो काम हो गया कि हमारा store बन गया है, सब के पास आ गया है, लेकिन यह store का access कैसे मिलेगा, लेकिन कुछ लोग store का access direct main.jsx में देते हैं, कोई आपत्ती वाली बात नहीं है, कुछ लोग app.jsx में देते हैं, खोई आपत्ती वाली बात नहीं है, वहाँ पर भी same ही काम होगा, काम क्या होगा, कि आपको पहले यह user context provider ना, इसको import करना पड़ेगा, हम auto import पर थोड़ा से rely करेंगे, क्योंकि ठीक है, कर सकते हैं, और यह सब चीज़े मुझे access, user context provider, यह लिजे, auto import भी हो गया है, तो अगर यह यहाँ पर आपने ले लिया है, तो obvious सी बात है, यहाँ पर लेंगे, अच्छा, आप कई लोग क्या करते हैं, इसमें एक और syntax में आपको बताऊंगा, कई लोग user context को ना, दूसरे तरह से export करते हैं, वो भी हम देखेंगे, तो आप कई जगे ऐसा देखेंगे, कि user context और यहाँ पर लिख रखा है उन्होंने, dot provider, वो भी एक ही बात है, वहाँ से file से export होके है, चाहिए यहाँ लिखो, और फिर यहाँ पर देते हैं access value वगरा, जो देना यहाँ पर देते हैं, देखेंगे गलत कुछ भी नहीं है, सबके अपने अपने use case हैं, वैं आपको दोनो use case बताऊंगा इसके अंदर, तो यह तो हो गया हमारा भी user context provider, ठीक है, अब यहाँ पर error है, okay, has no corresponding closing tag, अच्छा closing tag यह बार-बार यहाँ कैसे shift हो जाता है, ठीक है, यह आगया, अब मेरे पास क्या है, कि app के अंदर में यहाँ पर जो भी यहाँ पर component कह लीजे, जो भी component आप लेंगे, वो component के पास आपको directly access मिलेगा, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, कुछ components बना लेते हैं, जिससे कि हमें actually में पता लग जाए, हम क्या क्या करने वाले हैं, तो पहला component actually में folder बना लेते हैं, और फिर हम देखते हैं, और दो मैं आपको बना के दिखाऊंगा, तीन, चार, पांच आप बनाईएगा, जिसमें आपको पता लग जाए, कि हाँ, हम सब के अंदर सेम तरीके से अक्सेस लेते हैं, तो ये लीजे, folder और इसका नाम रखते हैं, components, एक component बनाते हैं, अपना login, .jsx, और एक बनाते हैं, हम profile बना लेते हैं, profile.jsx, तो एक में हम क्या करेंगे, data किस तरह से access होता है, वो देख लेंगे, एक में data किस तरह से send होता है, वो देख लेंगे, तो दो नहीं हमारी यहाँ पर कहानी clear हो जाएगी, तो हम लेते हैं, RFCE, react functional component, login का component आगया, अब login का component आगया, तो obvious ही बात है, login वाली चीज़े भी चाहिएगी, लेकिन उससे पहले आपको सबसे पहले, क्योंकि data भेजना भी तो है, तो कुछ चीज़े आपको import करनी ही पड़ेगी, देखे, एक चीज़ तो हम काम में लेने वाले हैं, यूज़ स्टेट, वो तो आपको पता हो गई अब तक, ठीक है, एक हम यहाँ पर हुक काम में लेते हैं, जिसका नाम है यूज़ कॉन्टेक्स, और इसी के साथ से ही आपका documentation यहाँ से स्टार्ट होता है, जो react वाला है, यूज़ कॉन्टेक्स टेक होक है, वहाँ से आप directly access ले सकते हैं, लेकिन यूज़ सेटफ वाला process भी है, इसके लावा क्या लेंगे, हम अपना user context भी ले आते हैं, user context, अब इस user context को कैसे use करना है, आभी बताते हैं, कोई चिंता वाली बात ही नहीं है, सबसे पहले क्या करो, हम एक काम करते हैं, अपना UI define कर लेते हैं, जादा time नहीं लेंगे UI में, इसको कर देते हैं, div बना देते हैं, और यहाँ पे, उपस, आप हटी हैं यहाँ से, ठीक है, h2 लेते हैं, उसके अंदर लिख देते हैं login, ठीक है, और फिर हम क्या करते हैं, एक input लेते हैं, यह लिजे, input, और self closing लेते हैं input, यह लिजे, अब इस input के अंदर कुछ values, type हमारा जो है, वो है text, और क्या चीज़ है, placeholder ले लेते हैं, placeholder के अंदर, username डाल देते हैं, आपका जो मन करे डाली है, हमें तो values, context के अंदर provide करनी है, वहाँ पर fetch करनी है, उससे देखते हैं, अच्छा ठीक है, इसी तरह से input हो जाएगा, हमारा username, एक input हो जाएगा, हमारा password, ठीक है, और एक हमारा पास हो जाएगा button, यह लिजे button, और जिस button के अंदर हो जाएगा, हमारा पास submit, form नहीं ले रहे हैं, हम button पे on click पे ले ले लेते हैं values, तो सबसे पहले तो on click, तो on click पे हो जाएगा handle submit, handle submit, अब handle submit लिख दिया है, तो method तो है नहीं, और वैसी बात है, method भी बनाना पड़ेगा, और इसको बोलेते है, handle submit, और आप इस तरह से आ जाईए, यह लिजे, इसकी complaint हो गई बन, लेकिन अब यह जो placeholder, username और password लिए, इनके लिए एक state तो लगेगी, और state के अंदर values अपडेट करनी पड़ेगी, तो state भी ले ले लेते हैं, तो इसको बोलेते हैं, username और फिर बोलेते हैं, set username, state से याएंगे, तो ठीक है जी, use state, और यह लिजे, default empty value, बाइद वे आप यह भी use कर सकते हैं, use state का snippet भी आपके पास होता है, और यहाँ पर आप directly भी लिख सकते हैं, तो password, और set password, और यहाँ पर जाके हम इसको भी empty कर देते हैं, ठीक है, इतना तो value हो गई हमार पास, अब यह value यहाँ पर control कैसे होगी, क्योंकि अभी तक यह control नहीं हो रही है, यह सिर्फ state हवा में है, तो वो control कैसे होती है, बड़ा ही basic सा है, यहाँ पर आईए, और उसको बोलिए कि जो आपकी value है, वो आप governed करेंगे कहां से, user name से, यह लीजे कर लिए, लेकिन इस field में अगर कोई change हो, तो वो state with update होनी चाहिए, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं, event on change, अब on change के अंदर एक callback fire कर देते हैं, और बोलते हैं उसको कि कोई भी अगर event हो आपके पास, तो इस event को लीजे, और क्या करिए, आप अपना set user name को call कीजे, और वहाँ पर इस value को pass कर दीजे, तो event dot, वो ही अपना event dot target dot value, dot target dot value, यह सारी कहानिया तो हमने, JavaScript में बहुत याच्छे से, बहुत in-depth देखी थी, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इतना काम हो गया हमारे पास, ठीक है, अब क्या करेंगे, कुछ नहीं copy paste करेंगे, और क्या करेंगे, ठीक है, यह लिजे, यहाँ पर भी आ जाते हैं, जहाँ आपका मन करें, यहाँ पर रख दीजे, यह value किस से govern होगी, और पासवर्ड से govern होगी, और target.value ठीक ही है, और यहाँ पर set username की जगे, set password, यह लिजे, ठीक है, values हो गई govern, ठीक है, इतना काम तो हमें भी आता था, कोई वहाँ पर दिक्कत नहीं थी, बट actually मैं जो process सीखना था, कि इस user context के अंदर, जो values है, वो कैसे fetch करूँगा मैं, उसके लिए आपको help करता है, आपका यह use context, कैसे करता है, जिस तरह से आपने use state होकी use करा है, उसी तरह से इसको भी use करेंगे, तो यह लिजे, हमारे पास यह आ गया, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक object ले लेते हैं यहाँ से, इसको लेंगे set user, ठेक है जी, set user लिया आपने, और यहाँ पे क्या लिया, use context, और उस context के अंदर value क्या पास करी, इसलिए तो हमने user context लिया था, अब जो लोग भूल गए हैं थोड़ा बहुत, क्योंकि होता है अकसर ऐसा, भूल जाते हैं हम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कुछ लोग सोच रहे होंगे, यह set user कहां से आ गया है, हमने तो यहाँ पे कभी लिया ही नहीं है, उनको मैं recommend करूंगा, context में वापिस जाईए, और यह जो user context है, आपको अगर याद हो, तो हम यह pass कर रहे थे, तो यह दोनो values, इसलिए तो यहाँ से pass कर यह props से, ताकि उस value से कोई data चीए, तो मैं सिर्फ user से लेके वो data ले लूँ, लेकिन अगर इस field में, इस state के अंदर कोई value add करनी हो, तो मेरे पास method है na set user, तो यह set user का जो access है, मेरे को कहां से मिल रहा है, इस use context है, इस use context के अंदर वो context देना पड़ता है, क्योंकि अभी तो आपका एक context है, हो सकता login context हो, product context हो, API call context हो, तो properly write context देना पड़ेगा आपको, तो वो properly context दोगे, तब ही तो उससे आप वो set user ले पाऊगे, ठीक है, अब set user आपने अगर ले ही लिया है, तो यहाँ पे करना क्या है, कुछ भी तो नहीं करना, पहले तो आपके पास event आएगा एक, यह लिजे handle submit में event आ गया, अब इस event का क्या करना है, default behavior prevent करना है, prevent default, अगर मैंने typo नहीं किया हो, default prevent क्यों किया, क्योंकि by default जब भी आप submit करते, तो value URL के थुरू कहीं नहीं चली जाती है, या फिर post method के थुरू चली जाती है, और set user method अब मिली गया है, तो उसके अंदर क्या करो कुछ नहीं, यह आपका username पास कर दो, आपका मन करें तो password भी पास कर दो, यह लिजे, तो हमें data भेजना तो आ गया, कि किस तरह से data भेजना है, बड़ाई simple सा था, आपने देखा कुछ भी react का extraordinary हमने नहीं पढ़ा है, यह easy इसलिए लग रहा है, क्योंकि easy बनाये गया है, कभी देखिये, और online जाके आपको पता लगेगा, कितना complex है यह, ठीक है, एक values तो हमें समझ में आ गई, लेकिन आप दूसरी चीज़ और समझने है, कि यह तो बात हुई data भेजने की, अब data लेना कैसे है, अगर आप यह सोच रहे हैं, डेटा लेने के लिए बस exact same कारण करना पड़ेगा, set user की जगे user ले लूँगा, और वहाँ से data extract कर लूँगा, तो एकदम सही हो आप, आजी, एकदम सही हो आप, आप सीख गए हो किस तरह से काम करना है, तो profile के अंदर आते हैं, RFCE लिखते हैं, गे लिजए अपना RFCE, profile as it is है, as it is react के अंदर हम लेते हैं, तो वही सबसे एक important to use context ही, जो हम पढ़ रहे थें, वही हमने लेना है, ठीक है, और उसके लावा user context तो लेना ही पढ़ेगा, user context बढ़ना, बताऊंगा कैसे कहन से context की बात कर रहा हूं, 5-6 context, अकसर 10-10 context भी होते हैं, ठीक है, तो अब यहां से क्या करना है, कुछ नहीं, जो same काम हमने वहां किया था, नहीं चाहिए मुझे यहां पर, अब यह यहां पर आगया है, तो इसको हम return कर देते हैं, actually मैं return भी नहीं करते हैं, actually मैं हम यहां पर conditional return कर देते हैं, यह भी कई जगे आप पढ़ते हैं, कई लोग इसको अलग topic में discuss करते हैं, मैं तो नहीं करता हैं, मैं तो बोलता हूँ, देखें बड़ा if else वाला syntax है, कोई react आगे ऐसली कुछ special हो नहीं रहा है यहां पर, syntax एक if को check कर लेते हैं, कि अगर कोई user हो ही नहीं तो क्या बोलो, अगर देखें कोई user है ही नहीं और वहां पर user गया ही नहीं है, तो आप simple सा return कर दो, लेते हैं, normally, एक simple सा div लेते हैं, div, और यहां पर बोलते हैं, welcome, welcome के बाद, जो भी user का name है, user में से extract कर लेंगे user name, बस इतना सा ही तो काम है, अब देखें कुछ magical हो नहीं रहा है, वही return अपने है, return कोई भी value return कर देता है, उसके बाद execute होता ही नहीं है, तो यहां मैं कभी पहुंचूँगा ही नहीं, और गर case false है, तो मैं अपने आप यह return कर दूँगा, ठीक है, यह भी लगा लेते हैं, welcome, ठीक है, तो देखा आपने कितना आसान है, इतना भी जादा difficult है नहीं, अब interesting बात क्या है, अब हम चलते हैं अपने app.jsx के अंदर, क्योंकि यहां पर काफी कुछ हो रहा है, लेकिन हमने कुछ किया नहीं अभी तक, यह हमार पास value आ गई, h1 वाली, यह सब ठीक है, अब यहां पर दो component आपको import कराने, और वो component कैसे data access करेंगे, वो हमने component के अंदर ही handle कर लिया है, यहां पर मुझे कुछ नहीं करना है, अब जैसे suppose करीए, मैं top पे एक login वाला, यहां पे component import करा लिता हूँ, यह लिजे, और उसके बाद आपकी profile वाला content content component, import करा लिता हैं, यह लिजे, अब देखिए, हो सकता है, आपने app.jsx के अंदर एक API call करी हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप user context लो, वो ही use context use करो, और data वहाँ पे fetch कर दो, जब भी आपको लेना हो data, जिस भी component में है, तो use context use करो, data ले लो, बस, इतना से तो काम है, अब इसको run करके देखते हैं, और देखते हमने कितने bugs, introduce कर दी हैं, तरी दी होंगे, और एक भी नहीं है अभी तक तो, ठीक है जी, अच्छी बात एक भी नहीं है तो, एक क्या करते हैं, छोटा सा मिया पे, एक और login के अंदर, कुछ space introduce करते हैं, बस जादा तो कुछ नहीं, हम यहाँ पे directly, यह introduce कर देता हैं, ठीक है, ठीक है, थोड़ा सा space आ गई, जादा space तो आईगी नहीं, ठीक है, थोड़ा सा हम यहाँ पे, non-breaking space characters, एक space लेलते हैं, दिखतो रही हैं, जूम कर लेंगे, ठीक है, अब देखें, यह बात क्या है, अभी यह बोल रहा है, प्लीज लॉग इन, यह इसी बात का fact है, क्योंकि वहाँ पे user नहीं है अभी, अब मैं जैसे यहाँ पे username लिखता हूँ, हितेश, password में कुछ भी लिखूँ, कोई चेक तो है नहीं वहाँ पे, और जैसे ही करता हूँ, तो important और interesting बात यह, कि यहाँ पे हितेश आ गया, अच्छा, कईयों को, अगर जो लोग directly कूद पढ़े हैं, यहाँ पे जिनको नहीं समझ में आ रहा, तो आपको comment में मिल जाएंगे, कई लोग ऐसे करते, यह कौन सी बड़ी बात थी, हमने तो हितेश यहाँ से, इतना सब करने की ज़रूत ही क्या थी, हम अगर app.jsx में directly pass कर देते, प्रॉप हितेश, तो इसका मतलब यह आपको lecture समझ ही नहीं आया, हाँ जी, fact है, तो अगर ऐसा कोई कहता हूँ मिले, तो please उसको कहिएगा, अरे भाई, इतनी महनत से, इतने प्रेम से पढ़ा रहे हैं, please lecture को शुरू से ही देख लिया करो, और free time में बैट के देखा करो, ताकि आपको कहानी तो समझ में आये, जो ही हमने पूरी Netflix की यहां सीरीज चला रखी है, रियाक की, आपको समझ में तो आये, और वीडियोस को 4K वगरा में देख लिया करो, तो और अच्छे से code समझ में आ जाएगा, तो ये तो रही आपकी कहानी कि किस तरह से आपका context होता है, ओके जी, ठीक है, अब आपको क्योंकि context की पूरी कहानी समझ में आ गई है, बट एक और important चीज है, अकसर लोग tutorials यहीं रोग देते हैं, लेकिन मैं एक step और आगे लेके जाओंगा, क्योंकि आपको एक और syntax, एक और तरीका समझाना ज़रूरी है, वरना अगर आप किसी और का code base देखोगे, especially corporate वगरा में जाओगे, तो पक काफस होगे, अब यह जो context में लिखा है न, user context और यह context, यह जो चार लाइन है, क्योंकि अब आपको समझ में आरे है, इसलिए आप इस lecture के part 2 में अब जा पाओगे, लेकिन part 2 में जा रहे हैं, इतना लंबा विडियो बना है, तो यह बताओ मुझे, 1000 comments हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, यह तो 2-3 गंटे में हो जाने चीए, अब इतने लोग देख रहे हैं, और फटाफट करो यार, क्या कब तक देखेंगे, 100K subscriber cross करें, कुछ silver button आया है, कुछ हम भी देखें कि हाँ, मज़ा आ रहा है लोगों को, लोग support कर रहे हैं, ठेक हैं, तो अब चलते हैं हमारे 9th project पर, हाँ जी, इसी के अंदर ही हम अपना 9th project बनाएंगे, बट उससे पहले मैं क्या है, यह सबको मैं push करना चाहूँगा, ताकि actually मैं आपको सारी details और values मिल जाएं, तो यहाँ पर हम बोलते हैं, context, API, discussion, यह discussion ही था, project भी था actually मैं, project, context API का हमने यहाँ पर project कमिट कर दिया है, ठीक है जी, push भी करी देते हैं, कि आपको सारा data मिल जाएं, ओके, तो अब जिनको जिनको पता है, कि कहाँ पर हमारे सारा code base जाता है, मेरे github account पर, वो क्या करिएं, सीधा github पर जाईए, in fact, I think मैं भी होगा कहीं ना कहीं, github पर, यह रा github, ओके, तो यहाँ पर repositories में, यहाँ पर मैंने आपको context के notes भी दे दिये है, अब context के notes कुछ नहीं है, theme button का UI है, card UI है, card का UI क्यों दिया है, थोड़ा सा अच्छा लगे है, क्योंकि हम जो बनाने जा रहे हैं, थोड़ा सा ठिक ठाक भी तो लगे, और app के अंदर भी थोड़ा सा CSS लिखा है, जादा कुछ नहीं है, अच्छा, अब इस कहानी को समझने के लिए, क्योंकि हम यहाँ पर tailwind वगरा use करेंगे, तो आपको एक कहानी और समझ मैंनी चाहिए, कि जब आप tailwind पर जाते हैं, कि tailwind का एक, tailwind प्ले करके आता है, ओके यहाँ पर आप देखेंगे, कि आपके पास एक टॉप में बटन है, जो कि क्या कर रहा है, लाइट मोड और डार्क मोड में स्विच कर रहा है, अब वैसे तो हो सकता है, तो आप इसके टॉप पर जाएए, जहाँ पर HTML लिखावा है, अब उस HTML के अंदर आपको क्या है, कुछ classes दिखेगी, जैसे मैं यहाँ पर लाता हूँ, तो last जो class है ना, वो है dark, बस यही कहानी है tailwind की, tailwind कैसे detect करता है, dark mode या light mode है, क्योंकि, जो CSS लिखी जाती है, आप देख रहे होंगे, यहाँ पर CSS, जाद तो मैं CSS की बात नहीं करना चाहरा अभी, बट आप देखेंगे, कि यहाँ पर fixed वगरा सब लिखा है, लेकिन कुछ के आगे dark colon है, तो automatically, tailwind के अंदर हम जब classes लिखते हो, हो जाए, light mode हो, तो यह classes active हो जाए, बस आपको क्या करना होता है, यहाँ पर एक switch enable करना पड़ता है, यह dark की जगे, यहाँ पर मुझे light करना पड़ता है, यह देखे, light लिखते हैं, light हो गया पूरा mode, और यहाँ पर हम dark जैसे लिखेंगे, तो obviously बात है, dark mode हो जाएगा, तो tailwind के अंदर इसी तरह से काम किया जाता है, अलग-अलग libraries, अगर आप core CSS लिखेंगे हैं, तो obviously बात है, आपको पूरा styling चेंज करना पड़ेगा, जावस्कृट वगरा से काफी कुछ, वहाँ पे सरकस होता है, बहुत, लेकिन अभी आपको पता लग गया, कि इस तरह से हमारा ये काम होता है, ठीक है जी, ये कहानी जाननी इसलिए जरूरी थी, क्योंकि जब यहाँ पे आप आएंगे, तो हमने actually में CSS इसी तरह से लिख रखी है, आप कई बार देखेंगे, किस तरह से dark mode की CSS है, तो हमने ये project जो बनाया है, ये जो CSS लिखी है tailwind की, वो कुछ इसी तरह से लिखी है, कि dark mode हो अगर तो dark mode detect कर ले, और light mode हो तो light mode, तो हमें करना क्या है actually में, हमें सिर्फ एक switch toggle करना है, जो की, ये जो HTML है, इसके अंदर dark और light mode toggle कर दें, लेकिन अगर एक अलग component बनाएंगे switch का, तो हमारे card को कौन बताएगा कि toggle हो चुका है, उसके अंदर state update हो गई आपके HTML की, और अगर card को पता लग गया है, तो वापिस से अगर toggle हुए, तो state उसको button को कौन बनाएगा, तो सब के बीच में हमें बात करने हैं, लेकिन इस बार हम जो बात करेंगे, थोड़ी सी अलग style में करेंगे, थाकि आपको एक दूसरा variation में दे पाऊं यहां पे, ठीक है जी, तो यहां पे हम आगए हैं, और npm create wheat at latest, यहां पे हम इस project को नाम देंगे, हमारा context API है, तो theme switcher हम इसको नाम दे देंगे, ठीक है जी, यह है हमारा 09, देखा हमेंने 10 project कहे थे, बढ़र 10 तो हम बहुत आगे जाने वाले हैं, theme, theme switcher, ठीक है जी, और obviously बात है, react यूज़ करना है, javascript use करनी है, और cd करके उसके अंदर जाना है, इतना काम तो सभी को पता है, उसके बाद जाके npm install करना है, ठीक है जी, npm install के बाद क्या करना है, tailwind पे जाना है, tailwind पे नहीं जाएंगे, तो कुछ काम नहीं करेगा, क्योंकि सब कुछ tailwind पे बेस है, कहते ही मान लेते हैं, जैसे आप लोगों को कहना पड़ता है हर बार, कि इतने कमेंट करिए, शेयर करिए, कई लोग क्या कहने के बाद इमानते हैं, अब ही हम theme switcher के अंदर ही है, ls करके देख लें, पेस्ट कर देता है, ये लिजे, और बताईए क्या करें, अच्छा ये भी करना है, ठीक है जी ये भी कर देते हैं, आप कहते तो, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ठीक है, tailwind की source के अंदर, index.css, अब कुछ हटाओ, ये पेस्ट कर दो, बस इतना सा ही काम है, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी अभी तक, नहीं है ना, इतने सा तो easy काम है, चलिए, थोड़ा सा आगे चलते हैं, और एक बार इसको run करके देख लेते हैं, actually मैं app.jsx के अंदर आते हैं, और, सारे के सारे सब को हटाईए, कुछ भी नहीं चाहिए, एक basic h1 चाहिए, जो चाई के साथ आजाए, और इसको क्या करिए आप, पहले तो padding दीजिए, नहीं ऐसे तो मत दीजिए, class name के अंदर दीजिए, padding दीजिए पहले तो इसको 4 की, उसके बार इसकी, bg-pink लेते हैं इस बार, क्यों लेते हैं, पता नहीं, pink city से हो में शायद इसलिए, और text तो black ही रहता, by default मुझे चले गए था, text-3xl, ठीक है, आप इसको run करके बताइए, मुझे कि क्या ये चल रहा है कि नहीं, npm run dev, ये लिजे, और बताइए, कि मामला चल रहा है कि, हाँ, चल तो रहा है, एक दम बढ़िया से चल रहा है, अच्छा, अब आते हैं back, और, जो file है, please, मैं तो यहीं से ले सकता हूँ directly, क्योंकि मेरे पास context notes है, मैं नहीं बना है, इसलिए मेरे पास यहीं access है, आपको अगर यहां से नहीं लेने है, तो आप यहां पे जाईए, github repo के अंदर, और यहां से एक एक करके ले लिजे, अब देगे सबसे last में हमारे पास app का UI है, तो ठीक है, यहीं से ले ले लेता है, अच्छा, यहां तो copy बटन भी आता है, यह सबसे अच्छा लगता है मुझे, हमारे home notes में यह नहीं आता, VS code में अभी नहीं है, कि अगर आपका MDX code है, तो directly coffee दे दो, विश, आना चाहिए था, तो यह लीजे हमने directly हां दे दिया, अब यहां पे एक comment लिख देते हैं, यहां पे actually में हमें, एक दूसरा component हम लाएंगे अभी, हमारा जो theme button होगा, वो वाला component इसके अंदर आएगा, तो एक बार हम क्या करते हैं, theme button वाला component ले आते हैं, मदब ले के आते हैं, comment में लिख देते हैं, तो और यहां पे भी एक आएगा, यहां पे भी, तो यहां पे तो आएंगे हमारे theme button, और यहां पे आएंगे हमारे card, ठीक है, CSS वगरा सब दे रखिये, हमें इन सब की कुछ जरूत नहीं अभी, बड़ा ही basic से चल रहे हैं, और यह सब सब अटाई हैं, ठीक है, इतना काम तो हो रहा है, अच्छे से हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, अब चलते हैं, एके करके, पहले हम card button बनाते हैं, actually button क्या बनाते हैं, पहले context बनाते हैं, सबसे पहले क्योंकि actually हम context यह तो देख रहे हैं, लेकिन इस बार context जो हम बनाएंगे, यह थोड़ा सा अलग तरीके से बनाएंगे, in fact आपने देखा अभी तक कि हमने यह जो app.jsx है, इसके अंदर हमने क्या करा है, सीधा ही यह div class वगरा introduce कर दिया है, लेकिन हमें कोई ना कोई theme provider, या कुछ ना कुछ login provider, user provider, कुछ ना कुछ तो चाहिए ही था, तो वो भी नहीं है हमारे पास, अच्छा हमारा CSS indentation भी बहुत बिगड़ा हुआ है, यह तो बिलकुल ठीक बात नहीं है, हाँ, अभी ठीक है थोड़ा सा, तो सबसे पहले बनाते हैं context, चलिए जी, ओके तो source के अंदर बनाएंगे एक नया folder, उसका नाम देंगे context, context, context जादा ठीक है, अब हम बनाएंगे एक फाइल, और इस फाइल का नाम देंगे हम, theme.jsx, अच्छा, theme.jsx, डिरेक्ट ही theme.jsx पे आ गए, हाँ जी, theme.jsx पे डिरेक्ट ली आ गए, अब एक बाद बताएए, theme.jsx पे डिरेक्ट आ रहे हैं, या in fact, jsx की भी जरुत नहीं है हमें यहाँ पे, डिरेक्टी js ही लिख सकते हैं हम, एक बार करके देखते हैं, क्योंकि आज सच कोई मुझे लगता नहीं हम, इसमें कुछ, jsx इंपोर्ट करने वाले हैं, यह क्यों, यह भी बताता हूँ आपको, सब्र तो रखिए थोड़ा सा, ठीक है, अब हम यहाँ कर रहे हैं, थोड़ा सा different approach, different approach क्या है, गौर से देखेगा, सबसे पहले तो, देखे, react वैसे आपको import करने की ज़रूत है, नहीं फाइलों में, हम कर रहे थे, ठीक है अच्छी बात है, एक तो चाहिए आपको create context, वैसे हम react.create context बोल रहे थे, वो भी ठीक है, और एक चाहिए हमें use context, यह तो हमें समझ में आ चुका है, almost अभी files में चाहिएगा, उसके बाद हम क्या करते हैं, आप देखें, किस तरह से हम कर रहे हैं, पहले हम export करते हैं, एक theme context को, वहाँ पर भी कर रहे थे, exactly same, मैं actually मैं उसको open नहीं कर लेता हूँ, ताकि हम side by side compare भी करते जाएं, comparison अच्छा होता है, चीजें समझ में आती है उससे जल्दी, ठीक है, यह था हमारा user context, तो वह यह आपने create context बनाया था, यह user context से और इसको export कर दिया था, ठीक है, almost similar काम हम करेंगे, और यह लीजें हमने क्या करा, create context बनाया, और यह लीजें, अब create context में उस ताइम पर हम क्या दे रहे थे हैं, यहाँ पर, यहाँ पर actually में default value डाली जा सकती है, हाँ जी, किस तरह से डाली जा सकती है, और कैसे use हो सकती है, वो भी बताता हूँ आपको, क्योंकि यह थोड़ा से different syntax है, काम वो ही है, लेकिन वो बताया ना, जैसे मैंने आपको router में समझाया था, कि दो तरीके हैं चीजों को करने के, और वो काफी confuse कर देता है, तो create context को, जब आपका context बनेगा, यानि कि initial जो आपकी state होगी, तो वहाँ पर भी आप कुछ value दे सकते हो, कि context जब पहली बार बने, तो उसके अंदर क्या-क्या value औरड़ेडी feed हो, जो पिछला वाला हमने example लिया था, वहाँ पर हमने कोई value नहीं दी थी, लेकिन यहाँ पर मैं चाहता हूँ, उसके अंदर default एक object present हो, उस object के अंदर क्या हो, एक तो आपके पास हो theme mode, theme mode की value क्या हो, light, क्योंकि मैं चाहता हूँ, जब भी कोई भी theme mode contact करे, अगर directly call कर देगा, तो क्योंकि मैं उसके अंदर कोई value add ही नहीं करी है, तो कुछ नहीं होगा, उसके अंदर crash हो जाएगा, या तो null आएगा, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, तो मैं चाहता हूँ कि हर बार user को जब भी theme set करनी हो, at least एक default variable वहाँ पे हो, अच्छा ठीक है, उसके बाद मैं क्या चाहता हूँ, एक ये dark theme नाम का function यहाँ पे उसके पास available हो, ये function करता क्या है, कुछ भी नहीं करता है, just एक function है भी हमारे पास ये, ठीक है, इसी तरह से आपके पास एक light theme का ये function हो, वैसे तो मैं एक ये function से काम कर सकते थे, toggle करवा के, बट मैं यहाँ पे दो use कर लेता हूँ, एक light theme, अब ये क्या है, दोनो method है, ठीक है, ये method मुझे कहां से मिलेंगे, जब भी कोई context call करेगा, ये theme भी मिल जाएगा, आपको और दो method भी मिल जाएगे, ठीक है, अभी क्या करेंगे, अभी हमें नहीं पता है, बट हम दो method, तो ये सिर्फ इस बात को बताने के लिए, क्योंकि आगे जाके ऐसे complex example है, जहाँ पे हम flow पे और discuss करेंगे, बट ये सिर्फ इतना बताने के लिए, कि आप variables भी दे सकते हो, प्लस अपने method भी दे सकते हो, जो बात उनको वहाँ पे clear नहीं हुई थी, कि यहाँ पे जम context provider के अंदर ये जो दे रहे थे, ये actually वहाँ variable और method दे रहे थे, क्योंकि react का कोई magic है ही नहीं, जो है JavaScript का है, अब क्या कर रहे हैं, वो तो export करी दिया, पर और export क्या लिख रहे हो, देखते जाए, मैं क्या लिख रहा हूँ यहाँ पे, एक theme provider, बट provider तो हम अलग class में लिखते हैं न, नहीं, ज़रूरी नहीं है, अब यहाँ से export करने का फाइदा क्या, फाइदा कुछ नहीं है, syntax से अलग अलग तरीके के style है, अब जैसे हम यहाँ पे जाके देखेंगे, इसको wrap करना पड़ेगा, तो आपने देखा था, पिछली बार किस तरह से wrap किया था, वो भी आपको बता देते हैं, तो पिछली बार app.jsx के अंदर आपको पता हो, तो user context provider हमने directly ही access ले लिया था, कैसे लिया था, याद है, आप यहाँ से ले रहे थे और, फाइल कहांगे user context, तो हमने क्या करा था, यह user context provider लिया था, और यह रापका user context.provider, उसके अंदर हमने children pass कर दिये थे, तो actually मैं end of the day काम तो यह हो रहा है, कि हमारा जो app है, वो भी अब यहाँ पे render हो रहा है, उसके अंदर और component render हो रहे हैं, अगर आप नहीं चाहते हैं, इतना सब नहीं करना मुझे, तो आप directly यह काम भी कर सकते हैं, कि मैं यहीं से export कर देता हूँ उसको, तो अब क्या करेगा, यह theme provider actually में है क्या है, तो यही ना एक variability तो export कर रहे हो, और कर के आ रहे हो इसके अंदर, ठीक है, अच्छा इतना ही नहीं, आप चाहो तो यहाँ पर अपने custom hooks भी बना सकते हो, जो अकसर लोग बनाते हैं, ठीक है, उसको भी export किया जाता है, तो export default, और हम क्या करते हैं, क्यों custom hooks अपने आप में एक function ही है, use उनके साथ keyword हम लगाते हैं, और उसको बोलते हैं use theme, अच्छा use theme करता क्या है, यह करता कुछ खास नहीं है, यह आपको एक just return करता है, क्या return करता है, यह जो use context है ना, यह return करता है आपको, अब use context में context भी तो देना पड़ेगा, हाँ जी इसलिए तो import किया है हमने यह, यह हमारा theme context, import तो क्या किया है, actually मैं उपर से ही तो लिया यहां से बस, तो अब क्या हो गया, अब आपको हर जगे ना, दो-दो import के जरूत नहीं, क्योंकि अभी तक हमने फाइलों में देखा था, अगर आपको याद हो, हमने components वगरा में देखा था, प्रोफाइल में, तो आप हर जगे use context ले रहे थे, फिर आप दो-दो files import कर रहे थे, कि use context तो चाहिए चाहिए, user context भी चाहिए, login में भी हमने देखा था, कि आपको use context भी चाहिए, यह तो hook है, और इसके साथ user context भी चाहिए, अभी actually मैं दो-दो काम ना करके, क्योंकि वो context वहीं पे set हो गया है, तो मुझे क्या करना है, बस यहां से एक use theme ही तो import करना है, use theme अपने आप ये use context वगरा सब, तो context के अंदर जो भी values है, उसका access मेरे को दे देगा directly, तो यह भी एक coding syntax है, coding structure है, जो काफी लोग use करते हैं, तो देखे, theme provider में ले लूँगा, wrap कर दूँगा, ठीक है जी, काम हो जाएगा मेरा, और उसके बाद क्या करना है, कभी इन में से जिस भी values का, या कुछ भी access चीएगा, तो use theme यूज कर लूँगा, इस में से जो चीए हो, extract कर लूँगा, काम वो ही हो रहा है, लेकिन ये इसी लिए मैंने part 2 पे आपको कहा, कि यहां से चीजे थोड़ी सी complex है, जो नहीं समझाय जाती अक्सर, जब आप बहुत सारे पैसे दे देते हैं तब भी, बट यहां पे share या subscribe करके ही आपको मिल जाता है, ओके, ठीक है, तो ये तो हो गई हमारी कहानी, अब देखा, ये सारा काम हमने एक फाइल में कर दे, अक्सर production code में ये एक ही फाइल में किया जाता है, क्योंकि जादा better approach है, लेकिन, क्योंकि कभी किसी ने आपको बताए हैं कि किस तरह से, वो जो दो फाइलों में हमने काम किया था, उसको हमने एक फाइल के अंदर भी production में हम काम कर लेते हैं, काम वही है, बस थोड़ा सा easy कर लिया हमने, इसी वज़े से user confused हो जाते हैं, या फिर students confused हो जाते हैं, ठीक है, इतना काम तो हमारे पास हो गया, अब हमें करना क्या है, करना कुछ नहीं है, अपने पहले जाना है app.jsx के अंदर, ठीक है जी, app.jsx में गए, अब मुझे पता है कि यह सारा जो काम है, यह actually मैं wrap करना ही पड़ेगा, वरना इसके अंदर जो भी आप component यहां, जो ख्वाईशे करके बैठे हो कि कभी theme बटन आएगा, कभी card आएगा, वो आएगा क्या, नहीं कभी ऐसे आएगा ही नहीं, और अगर आ भी गया, तो इसको access थोड़े ना मिलेगा, हाँ जी, तो किस तरह से काम मिलेंगे इसको, देखे, सबसे पहल तो क्या करिए, इसको कर दीजे, minimize, और इसको बोले कि चली, आप में पूरे कोई, wrap कर देता हूँ, अब अपने theme provider में, theme provider, ठीक है, और, ये लिजे, theme provider, और इसको करते हैं, cut, और यहाँ पर कर देते हैं, इसको paste, अब इससे हुआ क्या, अब इससे हुआ ये, कि इसके अंदर, जो भी component आते हैं, app के अंदर, या अगर हो सकता, आपका मन हो कि नहीं, मैं तो main.jsx में, इसको यही wrap कर दूँगा, ताब कि app के अंदर ही सारा आ जाए, हाँ, वो भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, एक ही भी तो बात है, कई पर भी wrap करो, अब सारी चीज़े wrap हो गई है, लेकिन हमने ये देखा था, कि सिर्फ theme provider लगाने से, क्योंकि वो user.provider, theme.provider, वो लगाने से थोड़ना काम होता है, आपको values भी तो देनी पड़ती है, क्योंकि जब तक आप value नहीं दोगे, किस चीज़ का access सबको है, किस का नहीं है, वो तो हमें पता ही नहीं है, पर उन सब चीज़ों को access लेने के लिए, actually मैं पहले उनको लाना भी तो पड़ेगा, तो लाएंगे कैसे, हाँ जी, वो लाएंगे कैसे हम, वो भी बहुत आसान काम है, देखिए, ओके, तो टॉप पे जाते हैं, theme provider तो हमारे पास आ गया है, लेकिन, अब सबसे पहले क्या करते हैं, इन values को access लेते हैं, ठीक है जी, तो यहाँ पे आते हैं, और बोलते हैं कि आप मुझे value को access दो, क्या-क्या value है आपके पास, तो सजेस्ट कर दीजिए मिरको, एक तो आपके थीम mode है, ठीक है जी, direct access मिल गया है, एक मिर पास access है, light mode, ठीक है, direct access मिल रहा है, और एक है मिर पास dark theme, dark mode, dark theme, देख लेता हूँ, इपर मैंने क्या नाम दिया था, theme.jsx, हाँ जी, dark theme, light theme, और theme mode, ठीक है, थोड़ा inconsistency है नाम में, बढ़ चलेगा, ठीक है, तो ये हमार पास values आगए, ठीक है, अब ये values के आपके पास direct access है, आप जब चाएन का access ले सकते हैं, ठीक है, theme button को भी उनका access मिलेगा, card को भी उनका access मिलेगा, ठीक है, लेकिन अब क्या है, actually मैं theme mode यहाँ पर और ये सब है क्यों, चले ये भी आपको बताते हैं, थोड़ा सा यहाँ पर काम करना पड़ेगा, वो जो buttons आ रहे हैं, वो सब आ रहे हैं उनके लिए, तो सबसे पहले क्या करता हूँ, एक यहाँ पर मैं बना देता हूँ, theme button, theme mode बना देते हैं, और इसको बोल देते हैं, set theme mode, ये क्यों कर रहे हैं, वो भी बताते हैं आपको अभी, use state, ये लिजे, use state, और use state में by default है light, तो अब एक बात तो मुझे समझ में आ गई, कि theme mode के अंदर direct value मेरे पास light है, लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखे, आपके पास in methods का access है, ठीक है, ये methods तो हैं आपके पास, पर ये method कुछ कर नहीं रहे हैं भी, यहाँ पे हमने उनकी functionality define नहीं करी है, पिछली बार वाले में almost functionality जो भी छोटी सी थी, वो define तो थी at least, इसकी value display करनी है, add करनी है, यहाँ पे आपके पास उनकी functionality define नहीं, यह मुझे पता यह method है, लेकिन यह method करते क्या है, वो मेरे को नहीं पता, तो ऐसी जब भी situation हो, ऐसी कई बार situation आईगी आपके पास, तो आप क्या करो, इन methods को सिर्फ इसी तरह से low as it is, और exactly इसी नाम के आप methods define कर दो, वो functionality अपने आप उनके अंदर चली जाती है, हाँ जी, यह बड़ा interesting concept है, तो हमने बनाया, क्या बनाया, एक पहले बनाते हैं, यह लीजे light theme, जो की exact same नाम, नाम same होना चाहिए, जरूरी है, तो उसको हमने कहा यह लीजे, और क्या करना है आपको, जो हमारे पास set theme mode है, यह हमने लिया, और इसको कर दिया, light mode के अंदर क्या रहेगा, light रहेगा, ओके, और इसी तरह का एक और method है, वैसे तो हम एक ही में काम कर सकते थे, अगर true false लेते, toggle कर देते हैं, ठीक है, बढ़ ठीक है, नहीं करते हैं, और यहाँ पे हम आ गया dark theme, और यहाँ पे उसको लिख देते हैं, simply dark, ओके, तो अब दो method हैं आपके पास, जो कि directly काम कर रहे हैं, लेकिन actually में क्या है, कि यह method सिर्फ होने से, यहाँ पे toggle करने से, यह उनसे काम नहीं होगा, actually में आपको यह functionality, automatically ऐसा नहीं ही, कि HTML के अंदर inject हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होगा, वो functionality आपको यह लिखनी पड़ेगी, बट वो functionality क्योंकि हमने यहाँ पे code लिख दिया, और यहाँ से change भी हो रही है, तो सिर्फ इनके नाम से, हाँ, यहाँ पे use करेंगे इनको हम, बाकी जो हमारे वो हैं वहाँ पे, सिर्फ हम theme mode का access लेंगे, ताकि मुझे पता लग जाए directly कैसे हो, लेकिन कभी भी आपको change करनी है कोई भी theme, तब तो access लेना पड़ेगा, अच्छा यह तो ठीक है, लेकिन actually में theme कैसे change होती है, वो भी तो बताओ, actual change in theme, वो आपको classic JavaScript से ही करनी पड़ती है, हाँ, उसमें कोई react का सच को roll आता नहीं है, use effect ले ले लेते हैं, ताकि जैसे यह run हो, वैसे हमारे पास आजाए, snippet ही ले ले लेते हैं, ठीक है, dependency हमारी कोई है नहीं, dependency, actually में होगी तो सरीए एक, अभी देखते हैं, dependency पे, इसको अटाते हैं, पहले हम code लिखते हैं, तो code के अंदर क्या करना है, simple से अपना document का access लो, क्योंकि यह सारा code client side पर रहन हो रहा है, अभी हम server side की बात ही नहीं कर रहा है, तो simply document के अंदर जाके, आपको query selector से, आपको कोई बेलिमेंट मिल सकता है, तो अभी तो हमने देखा था, just HTML का access ले लो, और उसके अंदर क्या लो, class list का access ले लो, और वहां से remove कर दो, क्या remove कर दो, जो भी light या dark उसमें, जो भी लिख रखका ऐसा भी remove कर दो, light भी remove कर दो, और उसके अंदर, अगर dark हो तो dark भी remove कर दो, ठीक है, तो जित्ता इसको मिलेगा, वह वहां से remove कर देगा, अच्छा remove क्यों करा, क्योंकि मुझे add करना है, मुझे नहीं पता था, पहले से सखिंदर क्या value हो, तो change करने का मैंने, load ही नहीं लिया, यहां पर ठीक है, document.vapis से, वही query selector, actually मैं उसका variable में hold कर लेना चाहिए था, अब ठीक है, आप ही कर लेंगे इतना तो, html, और उसके बाद ये class list का access ले लो, और उसके बाद बोल दो add, अच्छा add क्या करना है, देखे add मुझे क्या करना है, simple सा theme mode, हाँ मैं dark और ये भी ले सकता था, ये theme mode में कोई भी change हो, तो use effect वापिस run होना चाहिए, तो obviously बाद उस dependency का नाम लिख दो, theme mode, ठीक है, अब जैसे से आप code लिखेंगे न, जैसे मेरे को एक intuition आ गया कि नहीं, एक dependency तो है, वैसे अभी आपको नहीं आएगा, eventually आप 10-15-20 project बनाएंगे, दो-चार साल देंगे रियाट के साथ, तो आपको भी ऐसे intuition आने लगेंगे, ठीक है, अब ये जो code है ना, इसका कोई वास्ता नहीं है, ठीक है, इसका हमारा context से कोई वास्ता नहीं, ये basic हमारा code है, लेकिन अब चलते हैं हमारे पास, क्या क्या होंगे, ज्यादा कुछ खास होंगे नहीं, एक card है और एक theme बटन है, तो दोनों को बना लेते हैं, एक file बनाएं, folder बनाएं, file ही बना लेते हैं सीधा ही, लिखिये तो सरी, सीधा ही बना लेते हैं, card.jsx, और fce, ये लिजे, ये card बन गया, और एक बना लेते हैं button, इसका नाम देंगे, theme button, theme, अच्छा capital लिखना पड़ेगा, theme button.jsx, ये लिजे, तो हमर पास theme button आ गया, अब theme button का भी आस सच कुछ role है नहीं, rfce लिख दीजे, काम हो गया बस, अब चाहें तो आप basic button भी बना सकते थे, नहीं नहीं, थोड़ा सा fancy जाना है, तो थोड़ा सा fancy चल जाएए, एक एक कर के लिए क्या आते हैं, ये रहा हमारा theme button, तो इसका कुछ role तो है नहीं, ये as it is आएगा, और यहाँ पे copy paste हो जाएगा, ये लिजे theme button, export भी हमने एक ही line में कर दिया, ठीक है, ये आगे हमारा पास theme button, इसमें थोड़ा सा काम अभी करना पड़ेगा, obvious ही बात है, वो तो करेंगे, बट card के अंदर तो I don't think so as such कुछ काम है, बट ठीक है, इसको हम करते हैं copy यहाँ से, अरे अभी तो copy का दे रहे थे, अभी तो तारीफ करी थी मैंने, अरे ये क्या बात है, यहाँ copy का है और यहाँ पे नहीं है, ये तो गलत बात है, हाँ, अब आया, copy, scroll करने के बाद आएगा, ठीक है, ये भी जेल लेंगे, ठीक है, ये जी card आगया आपका, ठीक है, card के अंदर हमार पास as such कोई functionality हमने लिखी नहीं है, बस dark theme, light theme ही देखिए, dark theme वगरा ये सब हमने लिख रखा है, अभी इसको नहीं पता कि क्या theme है, कैसे क्या है, तो एक बार देखते हैं, और theme बटन को लेके आते हैं, theme बटन आप आजाईए, self closing हो जाईए, ठीक है जी, card आप भी आजाईए, ये लिजे card भी आगए, आप देखते हैं कैसा देख रहा है, तो ठीक है, ये तो आगया हमार पास, लेकिन आभी मैं इसको toggle करता हूँ, तो कुछ होगा नहीं, क्योंकि कोई functionality included ही नहीं है toggle के अंदर, लेकिन इतना मुझे पता है, कि अगर मैं right click करके inspect करके जाऊँ, तो मुझे पता है, HTML के अंदर अभी class एक light है, लेकिन मैं इसको जाके change करके, अगर मैं dark कर दूँ, तो ये dark है, और मैं हहाँ पर change कर दूँ, तो ये light है, ठीक है, अब देखे, light और dark आपने manually कर दिया, बट इसको कौन बताएगा कि light है या dark है, इसके पास तो information पहुँची नहीं कभी, तो information पहुचानी जरूरी है, ठीक है, सबसे पहले आते हैं हमारे theme बटन के अंदर, अब theme बटन के अंदर सबसे पहले क्या काम करना है, हमारा hook, इसी दिन के लिए तो बनाया था, और किस के लिए बनाया था, ये रहा आपका hook, use theme, इसको लो, और आपके पास theme context मिल जाएगा, theme context में से क्या क्या निकालना है, theme निकाल लो, dark mode, light mode जो निकालना है निकालो, आपके उपर है, तो हम चलते हैं theme बटन पे, हाँ जी theme बटन पे ही थे, तो सबसे पहले use theme ले आते हैं, auto import होई जाएगा अपने आप, तो हम इसको बोलते है use theme, आजी आ गए, देखिए, ये लिजे use theme, अब इसमें से क्या क्या निकालना है, वो आपके उपर है, और ये लिजे बस, अब आपके उपर है, देखिए theme mode निकाल लेते हैं, इसमें से सब लेते हैं, ये लिजे light theme निकाल लिया, और ये dark theme निकाल लिया, ये लिजे, सब आ गए आपके पास, अब क्या करना है, अब यहाँ पे, actually मैं ये रह input button, तो input button पे value change होनी चाहिए, तो value change होने पे क्या होगा, वो सब भी हमें देखना पड़ेगा, तो एक method लगाना पड़ेगा, अजी, और ये input field है, तो इसकी value क्या ह होनी चाहिए, ये लिजे, value हमने दे दी यहाँ पे, value क्या करते हैं, by default देते हैं, इसको empty, कुछ नहीं है, ठीक है, value actually मैं already है, तो value देने की जरूद भी नहीं है, अब हमें तो दो काम करने है, एक तो करना है on change और एक checked, input box है, checked वाला है, ठीक है, तो सबसे पहले तो देते ह on change, ये लिजे, on change पे क्या हो, on change, अरे, on change button, अब on change button तो ही नहीं, इसलिए ये चिलाएगा, बूलेगा, अरे, मेरे पास तो पता ही नहीं, ऐसा भी कुछ है, on change button, ये लिजे, उसको एक button दे दिया, और उसने चिलनाना बंद कर दिया, कुछ नहीं कर रहा, button वो बात अलग ह ठीक है, इतना तो हो गया, लेकिन अब, अगर वो checked रहे, तो कौन सी theme हो, तो अगर वो checked रहे, तो हम क्या करेंगे वहाँ पे, theme mode जो है हमारा, वो हो जाएगा, dark, ठीक है जी, तो इतना काम तो हो गया है, लेकिन theme जब change होगी तब क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बस method को call करेंगे और value change करा देंगे, तो ठीक है, यहाँ पे आते हैं, तो एक क्या करते हैं हम सबसे पहले, dark mode status, लेना तो पड़ेगा न, अभी value क्या है, तो उसकी value तो लेनी पड़ेगी, तो हम क्या करते हैं, value कैसे लेंगे, e.current, अच्छा हमारा पास event तो आया ही नहीं, event तो आना event.current target, हमने dom के अंदर discuss करा था, यह सब चीज़ें, अगर आपको याद हो तो, .checked, यह लिजे, अब आपके पास status आ गया है, कि actually मैं अभी क्या उसका status है, checked का, वो है dark, ठीक है जी, अब उस status को change करना है, तो कैसे change होगा, बढ़ा ही असान काम है, if dark mode status, अगर उसके अंदर क value है, तो हम क्या करेंगे, सीधा dark mode call कर देंगे, यह लिजे, तो हम कर देंगे dark theme, ओके, और वरना हम क्या करेंगे, थोड़ा सा और अच्छे से लिख देते हैं, इसको ताकि समझ में, code quality थोड़ सी improve कर देते हैं, यह लिजे dark theme, और else case में, आपके पास हो गया light theme, और light theme आपन से नहीं पड़ी होगी मेरे साथ वहाँ पर, या जिन्होंने कहीं और से देखी होगी, उनको यह problem आएगी, तो उसके लिए मैं थोड़ा सा एक summarize revision करा दूँ, देखें, यह है आपके check boxes, check boxes के अंदर states होती है, या तो वो checked है, या unchecked है, तो हमने क्या करा उसके अंदर, सीधा checked दे दिया, और theme mode equals equals dark, यहाँ पर dark दी, तो obviously बात है, वहाँ पर values हो गई है कुछ न कुछ, कि checked के बाद आपकी dark value आजाएगी, तो checked है वो अभी, तो हम क्या करेंगे यहां से, कि अगर वो dark mode status वहाँ से ले लेंगे, अगर true होगा dark mode status वहाँ पर, तो हम उसको dark theme में डाल दे यहीं तो interesting बात है, यहीं से तो actually बात आती है, कि इतने से में हमारा काम हो गया है, क्योंकि यह states है, और states directly linked है आपकी theme से, और theme के अंदर हमने इस सारी values ली है, और जो app.jsx है, उसके अंदर हमने कहा है कि theme mode के अंदर अगर कोई भी change हो, तो use effect हो, इसलिए वो सारा अपने अपरन हो जाएगा, तो interesting बात यह है, कि आपके जो UI developer उसने जो भी आपको CSS लिखके दिये, dark mode वगरा को, आपको उसके अंदर changes ही नहीं करने है, यही तो सबसे interesting बात है, इसलिए तो आप देखते हो, tailwind वगरा के अंदर सब में एक ही बटन आता है उपर, क्योंकि यह जो का नहीं था, बट आप exactly tailwind की ही functionality बना रहे थे, अब मैं इस वीडियो का अगर देता नाम की, build your own tailwind clone, तो बहुत सारे views आते, लेकिन actually मैं करा आपने यह यह, मैं नहीं चाहता, uninterested audience भी हो यहाँ पर आप देखे कितना बड़ा काम किया है आपने, simple सी आप dark mode, light mode थी, यह exact आपन देखते हैं, आप देखे हमारे पास यह toggle theme है, नहीं चल रहा, okay, I think कोई bug है, यह हमने कुछ save करना भूल गए, एक बार देखते हैं, कौन कौन से bugs है हमारे पास में, एक बार इसको restart कर लेते हैं, npm run dev, open करके देखते हैं, okay, I think चोटा मोटा कोई bug है, मैं एक second देख केस को fix क करते हैं, इस bug को भी, हाँ जी, हो गया fix, इतना ज़्यादा कुछ difficult था नहीं, बट, आपको भी बताएं क्या, हाँ जी, बताएंगे, बिल्कुल बताएंगे, चिंता मत करिये, actually में हमारे code में कोई issue ही नहीं था, issue कहां पर था, issue था tailwind के अंदर, हाँ जी, वो भी बताता आपको, वैसे तो, इतना ज़्यादा कोई discuss करना है, बात है नहीं, बट, फिर भी, चिंता मत कीजिए, सब बताएंगे, कुछ भी behind the scene नहीं चुपाएंगे, तो देखिए, हमारा काम हो रहा है, देखिए, अब इसको क्या है, कि investigate करते time, मैं पहले by default पर आ जाता हूँ, कि कि पर मेरे को issue मिला, तो देखिए, सबसे पहले मैं देखा कि मैं toggle कर रहा हूँ, और कुछ भी काम नहीं हो रहा है, तो मैंने right click करा, inspect के अंदर गया, और simple सा यहाँ पर देखा कि class अभी यहाँ पर light है, लेकिन मैं जैसे toggle करता हूँ, तो class तो मेरी change हो रही है, light और dark, तो at least ज जितना भी हमने लिखा है, वो तो सही है, यही तो करना चाहरे थे हम, और tailwind के अंदर हमने देखा था कि किस तरह से functionality जो हम tailwind के अंदर भी देखते हैं, हमने right inspect यहाँ पर भी करके देखा था, जो tailwind का था हमारे पास में, अगर कहीं है तो अभी भी tailwind playground पे चलते हैं वापि तब इसी तरह से कोई ऐसी problem नहीं है, तो मैंने आके काफी देर तो अपने code को खोजा, सबसे पहले कियार मैं ही mistake कर रहा हूँगा शायद, app.css के अंदर गया, सब कुछ यहाँ से delete करा, फिर भी नहीं हो रहा, फिर याद आया कि शायद मेरी tailwind की configuration में कुछ दिक्कत है, क्य आपको enable करना पड़ता है, जिसका नाम है dark mode, अब dark mode में दो properties आपको मिलती है, एक मिलती है आपको media के basis पे, एक class के basis पे, तो हम नहीं चाते कि आपका जिस system है, उसके basis पे चले, जो कि चलता है by default, मैं चाहता हूँ class के basis पे चले, तो हमने class, जैसे media dark mode को class के basis पे कहा, कि चलि अपडेट हो गया है, और सब जगे सब को access मिल गया है, कि हाँ, अब हम dark mode में चल रहे हैं, तो यह होने को बड़ा ही basic काम है, और जो हमने पहले किया था, वो भी बड़ा ही basic काम है, लेकिन eventually क्या होगा, कि जैसे यसे हम आगे जाएंगे, तो हमारे पास क्या है, और भी बड बना रहे हैं, chat apps भी बना रहे हैं, तो वहाँ पर इन सब के बारे में discuss करना ना, इतना कोई समझदारी वाला काम नहीं है, क्योंकि उसके लिए एक directly series बननी चाहिए थी, जो हम बना रहे हैं, तो अब हम क्या करते हैं, next app के अंदर सबसे पहले तो चलते हैं, और सारा का सारा पुश कर देते हैं, ताकि आपको भी code मिल जाए, अब जिनको भी दिक्कत आ रहे हैं कि code कहां पे मिलेगा, क्या होगा, please, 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 उनकी help करिएगा, ताकि वो लोग भी अच्छे से सीख पाएं, और सारे इन सब को tabs को बन कर देते हैं, बस इसके notes में मैं इतना सा ही हैं, उसके अंदर भी लिख देता हूं, ताकि सब को आसानी रहे, context notes के अंदर, तो context notes, ये रहे हमारे context notes, और इसके अंदर भी लिख देता हैं, remember to change config in tailwind, और javascript के file में आपको देता हूं, ताकि easily आप ये लिचे, अब आपके पास ये भी पहुँच जाएगा, तो इसको भ कर देता हैं, हाँ जी, मैं यही से push करता हूं, usually command line से भी कर सकते हैं, tailwind config, added to, कौन सी file, context note, ओके जी, ये कर देता हैं, commit, और इसको भी कर देता हैं, push, हाँ जी, तो अच्छे से आपको notes भी बना के दे रहा हूं, actually मैं ऐसे ही notes होते हैं, और भी notes होते हैं, कही लोग कहते हैं, हमें handwritten notes दीजे, exam ही pass करना है न, तो और बहुत सारे channel हैं जहां पर exam pass करवाया जाता है simply, तो उनको देख लीजे, यहां तो production grade बाते होगी, जो system सिखाएगी, असली engineering सिखाएगी, ठेक है, उमीद करता हूं, आपको काफी मज़ा आया होगा इस video के अंदर, target हमारा 1000 comments का है, क सब खो जाएगा, तो ऐसा मत करिए, इसको मत खोने दीजे, valuable content है, golden content है, सब तक पहुचने दीजे इसको, चलिए मिलते हैं आपसे अगले video के अंदर,